इनका थोड़ा सा परिवार हमें पढ़ना पड़ेगा। हम्मीर देव चौहान बारह सौ बयासी में गद्दी पर बैठे और 1301 में अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण कर दिया। अब इनके बारे में पढ़ना, और यहां से शायद ही ऐसा कोई एग्जाम होगा जहां क्वेश्चन नहीं आता, सौ परसेंट क्वेश्चन आता ही है। सबसे पहले इनके पिता कौन थे? पिता थे जय सिंह। अब आपको कई जगह जय सिंह मिल जाएगा, कई जगह आपको जैतर सिंह मिल जाएगा, और एसएसटी की किताबों में इसका नाम जय सिम्बा भी मिल जाएगा। लिखने वाले ने अलग-अलग नाम लिख दिया, हमारे समस्या कर दी। हम ये माने कि वो माने। बहुत सारे विद्यार्थी मैंने मैं कमेंट करते हैं हेल्पलाइन नंबर पे, सर गूगल में ये है, उसने ये बताया, आपने ये बताया। आपको इतना ध्यान रखना है कि आपको नौकरी कौन सा लगे, आप उसी के अकॉर्डिंग पढ़े। आपको टीचर बनना है, आपको एलडीसी लगना है, आपको कुछ लाइब्रेरियन लगना है, आप अपने एग्जाम के लेवल चीज़ें पढ़ें, न कि जगह जगह इधर देख लिया, उधर देख लिया, इधर देख लिया और क्वेश्चन यहाँ आपके सही नहीं हो रहे। तो ये जरूर ध्यान रखना। माता थी हीरा देवी, माता हीरा देवी, पत्नी रंग देवी, पत्नी रंग देवी, पुत्री पद्मला, पद्मला पुत्री कौन थी? पद्मला। ये आपको याद रखना है, छोटा सा परिवार। और इनके गुरु थे राघव देव, राघव देव इनके गुरु थे। गुरु राघव देव, गुरु राघव देव, दरबारी कवि, दरबारी कवि विजयादित्य, विजयादित्य। थोड़ी सी बातें बता देता हूँ क्योंकि बाद में तो इनका एक ही खास है, युद्ध रणथंभौर का प्रथम साल। ठीक है, हमीर ने खुद एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था सिंगारहार। हमीर का प्रमुख ग्रंथ, हमीर का खुद का ग्रंथ, हमीर देव का ग्रंथ, हमीर देव का ग्रंथ जिसका नाम था सिंगारहार। ये इसका परिवार, इसकी स्थिति थी। दोबारा देखो, हमीर देव चौहान बारह सौ बयासी से लेकर तेरह सौ एक तक राज करते हैं रणथंभौर पर। पिता जय सिंह, जैतर सिंह, जयसिम्बा, माता हीरा देवी, पत्नी रंग देवी, पुत्री पद्मला, गुरु राघव देव, दरबारी कवि विजयादित्य। हमीर देव का ग्रंथ है सिंगारहार। ठीक है, पिता जय सिंह की याद में बत्तीस खंभों की छतरी बनवाई थी, बत्तीस खंभों की छतरी। ठीक है, याद में, पिता जय सिंह की याद में इसके पिता ने बत्तीस साल राज किया था रणथंभौर पर, इसलिए बत्तीस खंभों की छतरी बनाई, इसे न्याय की छतरी कहते हैं। ये प्रश्न बहुत बार आता है कि किस दुर्ग के अंदर न्याय की छतरी है जो बत्तीस खंभों के निर्माण करवाया था हमीर देव चौहान ने अपने पिता की याद। ठीक है, ये याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट है। हमीर ने अपने जीवन में, यहां अलग से लिख देता हूं, हमीर ने अपने जीवन में, अपने जीवन में सत्रह युद्ध लड़े, सत्रह सत्रह युद्ध लड़े, जिनमें जिनमें सोलह जीते, वह सत्रहवां युद्ध सत्रहवां युद्ध अलाउद्दीन खिलजी अलाउद्दीन खिलजी से खिलजी से हार गए। ये बहुत खास है। जैसे हमने कहते हैं ना, बावन युद्धों का विजेता मालदेव, हसमत वाला शासक मालदेव, हमीर देव चौहान ने अपने जीवन में सत्रह युद्ध लड़े थे, सोलह जीते, लेकिन एक सत्रहवां हार गया, वो भी नहीं हारता अगर रणमल और रतिपाल विश्वासघात नहीं करते, अगर रणमल और रतिपाल विश्वासघात नहीं करते। इसकी उपाधि देखो कौन कौन सी है हमीर देव चौहान की। एक तो अपने आप को हटी, हमीर हट, क्योंकि इसने हट कर लिया था। कैसे किया था मैं आपको बताऊंगा। एक शरणागतों का रक्षक, शरणागतों का रक्षक, शरणागतों का रक्षक किसको कहते हैं? हमीर देव चौहान को। ठीक है, हट्टी था और शरणागतों का रक्षक था। कैसे था मैं अभी ये बात आपको बताऊंगा। हमीर कहते हैं कि एक यज्ञ करवाया था, कोटीय जन यज्ञ करवाया था, जिसका राजपुरोहित विश्व रूप था। हमीर ने हमीर ने कोटीय जन कोटीय जन यज्ञ करवाया करवाया था, जिसका राजपुरोहित जिसका राजपुरोहित विश्व रूप था, विश्व रूप था। यानी यज्ञ वगैरह करवाते हैं ना, बड़े महा यज्ञ करवाते हैं तो कितने पंडित होते हैं, बहुत होते हैं, लेकिन उसमें से एक मुख्य होता है, तो इसमें मुख्य था विश्व रूप। अपने जीवन में सत्रह युद्ध लड़े, सोलह जीते, एक हार गया। उपाधि हमीर हट, शरणागतों का रक्षक। हमीर ने अपनी कोटेजन यज्ञ करवाया जिसका राजपुरोहित विश्व था। ये प्रश्न आता है कि हमीर की आन बान शान का प्रतीक कौन सा दुर्ग है? रणथंभौर। हमीर देव चौहान के लिए कौन सा दुर्ग प्रसिद्ध है? रणथंभौर। ये कहानी होगी। अब देखो ये बारह सौ बयासी में गद्दी पर बैठा, तेरह सौ एक में ये इसकी मृत्यु हो जाती है। देखो बारह सौ बयासी में जब गद्दी पर बैठा था ना, उस समय गुलाम वंश था। कौन सा? गुलाम वंश था। बलबन के बाद छोटे मोटे शासक आए थे। जब खिलजी वंश आया, यानी एक खिलजी वंश की शुरुआत होती है, नाम सुना होगा आपने, खिलजी वंश में जलालुद्दीन खिलजी आया था बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे। जब जलालुद्दीन खिलजी गद्दी पर बैठता है ना, तब इसके साथ युद्ध होता है, क्योंकि हमीर क्या करता है, धीरे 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 दिल्ली की तरफ बढ़ता है, तो दिल्ली की सीमा टकराने लग जाती है रणथंभौर के हमीर की, और उधर होता है जलालुद्दीन, इसलिए इन दोनों के बीच युद्ध होता है, जलालुद्दीन और बाद में होता है अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि जलालुद्दीन बार बार आक्रमण करता है लेकिन जीत नहीं पाता। सबसे पहले हम बात करेंगे हमीर व जलालुद्दीन।
जलालुद्दीन के बीच युद्ध, जलालुद्दीन खिलजी है, ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी के बीच युद्ध कब हुआ? 1290 ईस्वी। ये प्रश्न पीटीआई पेपर में, पिछला पीटीआई था उसमें प्रश्न आया था, उससे पिछले पीटीआई जलालुद्दीन खिलजी ने पहली बार हमीर पर आक्रमण कब किया था? 1290 में। कब किया? 1290 में। हमीर और जलालुद्दीन खिलजी के बीच युद्ध हुआ था 1290। इस युद्ध का कोई नाम नहीं है, सिर्फ आक्रमण किया था, ठीक है, आक्रमण किया था और इस युद्ध में हमीर जीत गया। कौन जीता? कौन जीत गया? हमीर जीत गया और ये हार गया। जलालुद्दीन खिलजी हार गया, ये हार गया। बारह सौ नब्बे से बारह सौ नब्बे से लेकर बानवे तक कई बार असफल आक्रमण किए जलालुद्दीन ने। बारह सौ नब्बे से बारह सौ बानवे तक कई बार कई बार जलालुद्दीन खिलजी ने जलालुद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया, रणथंभौर पर असफल आक्रमण किया, यानी जीता ही नहीं कभी, असफल आक्रमण किए। बार बार आक्रमण करता लेकिन कभी भी जीत नहीं पाया। जलालुद्दीन खिलजी कभी जीत नहीं पाया था। और रणथंभौर दुर्ग का छोटा दुर्ग था जाहिन दुर्ग, जिसे रणथंभौर दुर्ग की कुंजी कहते हैं, उस पर भी आक्रमण किए लेकिन कभी नहीं जीत पाया। तो यहाँ पॉइंट लिखता हूं मैं, जाहिन दुर्ग, कौन सा? जाहिन दुर्ग। जाहिन दुर्ग को कहते हैं रणथंभौर दुर्ग का, दुर्ग की, रणथंभौर की कुंजी कहते हैं। कुंजी का नाम सुना है? पहले कुंजी पढ़ने के लिए आती थी, एक कुंजी चाब, जिसको कुंजी कली का कली करते थे ना, उसको कुंजी कहते थे। एक कुंजी होती है चाबी, यानी देखो अपने पास ताला है, अगर चाबी नहीं है तो ताला नहीं खोल सकते। हाँ वो एक अलग बात है, आजकल दिमाग काम करते हैं, तोड़ देते हैं, ऐसा होता है क्योंकि आजकल हमें जल्दी चाहिए, जल्दी के चक्कर में हम नुकसान कुछ भी हो जाए तोड़ देते हैं, लेकिन पहले चाली चाबी ढूंढते ढूंढते थे, ठीक है। तो जाइन दुर्ग रणथंभौर की कुंजी थी, इस पर भी बार बार आक्रमण किया अलाउद्दीन खिलजी, कभी जीत नहीं पाया। इस पर भी मैं लिख देता हूं असफल आक्रमण। पहले उसने रणथंभौर पर आक्रमण किया, हो सकता है क्या जीत जाए, नहीं जीता, उसने छोटे से जाइन दुर्ग पर आक्रमण किया, उसको ये उसको भी नहीं जीत पाया, तब नहीं जीत पाया। इन इन युद्धों में इन युद्धों में नोट लगा के बात ध्यान रखना, इन युद्धों में हमीर का एक सेनापति, हमीर का सेनापति गुरदास सैनी मारा जाता है। गुरदास गुरदास सैनी मारा जाता है। ठीक है, गुरदास सैनी मारा जाता है। प्रश्न आ चुका है कि हमीर का कौन सा सेनापति जलालुद्दीन खिलजी के विरुद्ध लड़ता हुआ मारा गया था? जलालुद्दीन खिलजी के विरुद्ध लड़ता हुआ मारा गया था तो गुरदास सैनी। ये ध्यान रखना, आगे और सेनापति आएंगे क्योंकि यहाँ से कोई ना कोई प्रश्न कैसे ही पूछा जा सकता है। अब ये यहाँ भी ऐसा बल रहा है, यहाँ भी ऐसा बल रहा, तंग आ गया। कौन? जलालुद्दीन खिलजी तंग आ गया और उसने लास्ट बार कहा ऐसे दस दुर्गों को मैं मुसलमानों के एक बाल के बराबर नहीं समझ, यानी तंग आ गया और हताश हो गया, निराश हो गया, बोले मुझे अब ये दुर्ग नहीं जीतना, ये क्या सामान है, ये कुछ ही नहीं है दुर्ग, अपने कितने बड़े बड़े दुर्ग है, अपने इतना बड़ा, अपने दिल्ली सल्तनत थी इसके पास, कहते इतना बड़ा है, क्या इस दुर्ग का करना है। यानी वो बात लोमड़ी वाली, लोमड़ी ने कोशिश की कोशिश की, अंगूर मिल जाए नहीं मिले तो लास्ट में कहा अंगूर खट्टे है ना, जी दपाणो पड़ा है मतलब। तो इसने कहा हताश होके ऐसे दस दुर्गों को मैं मुसलमानों के बराबर नहीं, बाल के बराबर नहीं समझता। इतनी बात कह के आगे से आक्रमण नहीं किया। अब क्या होता है, उसका दामाद होता है, भतीजा होता है जला अलाउद्दीन खिलजी। बोले उसने सोचा ये बुढ़ा भी उसका दामाद भी था, उसका ससुर भी था और उसका चाचा भी था, भी मुस्लिम धर्म में ऐसा होता है। उसने कहा ये बुढ़ा न तो जीतता है, न तो किसी से जीतता है और न मरता है और न गद्दी छोड़ता है। एक दिन तंग आके अलाउद्दीन खिलजी ने जलालुद्दीन खिलजी को मार दिया। तंग आके क्या कर दिया, अलाउद्दीन खिलजी ने जलालुद्दीन खिलजी को मार दिया, यानी टपका दिया। टपकाना तो इतिहास में बनता है, तभी तो इतिहास की कहानी बनती है। टपकाना बारह सौ छियानवे में टपका दिया और अगला शासक बन गया अलाउद्दीन खिलजी। अब यहां एक बात लिख लेना, क्या वही बात, हार से हार से निराश होकर, हताश होकर, बेबस होकर, निराश होकर जलालुद्दीन खिलजी ने कहा कि, जलालुद्दीन खिलजी ने कहा कि, खिलजी ने कहा कि कि ऐसे दस दुर्गों को मैं, ऐसे दस दुर्गों को मैं, दुर्गों को मैं मुसलमानों के, मुसलमानों के एक बाल के बराबर, एक बाल के बराबर भी नहीं समझता। हताश हो गया, दुर्ग तो एक नहीं जीता, एक भी नहीं जीत पाया और दस दस दुर्गों की बात कर रहे हैं कि दस दुर्गों को मैं ए, मुसलमानों के एक बराबर, बाल के बराबर नहीं। अब ये तो कह के गया, चला गया, इसका तो काम सर गया, अपने समस्या होगी। किसने कहा, किस दुर्ग के बारे में कहा? दो प्रश्न आते हैं कि जलालुद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग के बारे में कहा कि ऐसे दस दुर्गों को मैं मुसलमानों के एक बाल के बराबर नहीं समझता? रणथंभौर।
ठीक है, किसने कहा? जलालुद्दीन खिलजी ने। कब कौन शासक था? हमीर देव चौहान था। जलालुद्दीन खिलजी ऐसा पल रहा जब शासक कौन था? हमीर देव चौहान था। कैसे भी प्रश्न पूछा शासक उल्टा सीधा घुमा फिरा के, तो आपको याद रखना, ठीक है। अब क्या हुआ देखो, अलाउद्दीन खिलजी ने, ये सबसे खतरनाक था इतिहास में हम पढ़ते आ रहे हैं। अलाउद्दीन खिलजी गद्दी पर बैठा बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह, अपने आप को द्वितीय सिकंदर कहता था, सिकंदर ए सानी। ये बहुत खतरनाक था। ये समझ लो, इसका मैं जब भी नाम लूंगा ना तो मैं इसको शॉर्टकट में बोलूंगा ए के, ए के अलाउद्दीन खिलजी, यानी ए के फोर्टी सेवन। इतना याद रखना, जब जब ए के फोर्टी सेवन चली राजस्थान की तरफ तबाह करके गई। यानी दिल्ली सल्तनत में एकमात्र ऐसा शासक आता है, ये सुल्तान आता है जो राजस्थान के राजपूत शासकों को हराता है। तेरह सौ एक का रणथम्भोर का साका, तेरह सौ तीन का चित्तौड़गढ़ का साका, तेरह सौ आठ को सिवाना का साका, तेरह सौ ग्यारह का जालोर दुर्ग का साका। लेकिन एक बात यह है कि राजपूत हारते नहीं अगर विश्वासघात नहीं होता तो। अगर विश्वासघात नहीं होता तो वास्तव में नहीं हारते। अब बस इतना अंदाजा लगा लेना कि ये सुल्तान जब जब ए के फोर्टी सेवन घुमाई इसने ऐसे चुटकियों में समाप्त होते जाए। ये वो कैसे यो देखो युद्ध का तो कला होती है अलग सिस्टम, तो इसके बारे में पढ़ेंगे। बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी। अलाउद्दीन खिलजी अपने चाचा, अपने चाचा ससुर, क्योंकि मुस्लिम धर्म में चलता है, ससुर को, ससुर किसको, ससुर जलालुद्दीन खिलजी को, जलालुद्दीन खिलजी को मारकर, को मारकर दिल्ली सुल्तान बना, दिल्ली सुल्तान बना। फिल्म देखी होगी पद्मावत, पद्मावत देखी होगी, बड़ी खतरनाक। देखो उसमें इतना खतरनाक रोल है असलियत में जलालुद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी की प्रशासनिक व्यवस्था बहुत गजब थी, ठीक है। बाजार नियंत्रण प्रणाली है, सैनिक व्यवस्था वगैरह, बहुत ही गजब का सिस्टम था इसके पास, ये ध्यान रखना। प्रशासनिक जब आप इंडियन हिस्ट्री में पढ़ोगे खिलजी वंश तब आप देख लेना। यहाँ हम राजस्थान के संदर्भ में पढ़ रहे हैं। अलाउद्दीन खिलजी जैसे ही गद्दी पर बैठा उसके सामने समस्या क्या थी? ये समस्या थी कि जलालुद्दीन खिलजी जिसको जीत नहीं पाया था उसको जीतना है, ठीक है। हम यहाँ लिखें अमीर व, हम लिखें अमीर व एक के, अब मैं फोर्टी सेवन लिख रहा हूँ सीधा, एक के लिख रहा हूँ, बार बार अलाउद्दीन खिलजी बड़ा नाम नहीं लिखूंगा। अमीर व अलाउद्दीन के बीच, के बीच संघर्ष का कारण, संघर्ष का कारण क्या क्या कारण था? सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जलालुद्दीन द्वारा क्या क्या कारण थे। पहला देखो, जलालुद्दीन द्वारा खिलजी द्वारा जलालुद्दीन खिलजी द्वारा रणथंभौर न जीत पाना, रणथंभौर न जीत पाना। पहली तो ये कहानी थी भी इसको जीतना है कैसे कैसे करके फिक्स है। दूसरा, अमीर द्वारा राज कर न देना, क्योंकि दिल्ली सल्तनत थी, राज कर न देना तो कर तो देना ही पड़ता था। अमीर ने कहा मैं नहीं दूंगा, जा क्या कर लेगा, तेरा चाचा आया था, तेरा ससुर आया था, वही कुछ नहीं उखाड़ पाया मेरा, तू क्या समान है। तीसरा, गुजरात अभियान के समय, गुजरात अभियान के दौरान के दौरान रणथंभौर का बीच में आना, रणथंभौर का बीच में आना। तीन तो ये कारण हो गए। यानी जब गुजरात जा रहे, गुजरात में सोमनाथ मंदिर है, उसको लूटने के लिए जाते थे तो बीच में हिंदू आते थे, हिंदू रणथंभौर आ गया, चित्तौड़गढ़ आ गया, जालोर सिवाना आते थे। अलाउद्दीन खिलजी ने सोचा पहले तो इनको निपटा देता हूँ, यहाँ से जीटी रोड ही बना दूंगा साफ साफ, क्योंकि जब भी कोई लूटपाट करके आते तो ये बीच में कर लेते थे, तो ये साफ करना था। तीन कारण तो ये थे, सबसे खतरनाक था चौथा कारण, सबसे कारण चौथा था, कौन सा कारण था देखो, चौथा कारण ये था कि अलाउद्दीन खिलजी की, एक के लिख देता हूं, इक्के की पत्नी, इक्के की बेगम, एकम, इक्के की बेगम थी चिमना बेगम, चिमना वह चिमना बेगम वह सेनापति, इसका सेनापति था इक्के का सेनापति मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह के बीच, मोहम्मद शाह के बीच प्रेम हो जाना, प्रेम हो जाना, यानी प्यार किया तो डरना क्या। अब ये ए के फोर्टी सेवन जो थी, अब ए के फोर्टी सेवन की बेगम देख लो, चिमना बेगम, अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मोहम्मद शाह के बीच प्रेम होने लगे। प्रेम इतना बढ़ गया, फिर क्या होता है कि मैं अभी यह कहानी बताऊंगा आपको। मोहम्मद शाह के बीच प्रेम और मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह द्वारा द्वारा अमीर की शरण लेना, अमीर की शरण, शरण लेना, ये कारण था। और अमीर ने शरण दे दी क्योंकि शरणागतों का रक्षक है। अब कहानी ये हुई, पहले ये समझ गए ना, जलालुद्दीन खिलजी द्वारा रणथंभौर न जीत पाना, अमीर द्वारा राज करना देना, गुजरात अभियान के दौरान रणथंभौर का बीच में आना और अलाउद्दीन की बेगम चिमना बेगम व सेनापति मोहम्मद शाह के बीच प्रेम हो गया। मोहम्मद शाह भागकर हमीर के पास चला गया और हमीर ने शरण दे दी। और ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में आता है, इनके बीच युद्ध का कारण क्या है। अब देखो कहानी क्या बनी।
इधर लगाते हैं अपने, दिल्ली दूर नहीं है, किसके दूर नहीं है? रणथंभौर के दूर नहीं है। यहाँ है रणथंभौर, ठीक है, और यहाँ है दिल्ली। दिल्ली का बादशाह ए के फोर्टी सेवन, वैसे ए के फोर्टी सेवन यानी अलाउद्दीन खिलजी का परिवार तो आपको समझ ही गया कैसे हो। 1303 में हमने पढ़ा अलाउद्दीन खिलजी पद्मिनी को प्राप्त करने के चक्कर में रण, चित्तौड़ पर आक्रमण करता है, पढ़ा था। फिर हमने आगे हम पढ़ेंगे जालोर दुर्ग का साका आएगा। जालोर दुर्ग का साका, अलाउद्दीन खिलजी की जो पुत्री थी फिरोजा, वो प्रेम करती थी वीरमदेव से, कानड़ देव के पुत्र से। तो खुद ही आ गया, पुत्री भी आ गई, अब बेगम बच गई। अलाउद्दीन खिलजी की बेगम थी, बेगम चिमना, चिमनी अड़तरे ही एकदम यहाँ चिमना किसी चिमनी अड़तरे यहाँ सारी पूरियां गजब की चिमना बेगम। और इसी अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था मोहम्मद शाह, मंगोल सेनापति था मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह बड़ा नाम आता है इंडियन हिस्ट्री में। मोहम्मद शाह और चिमना बेगम कहते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी का सबसे प्रिय था सेनापति है, ये प्रिय सेनापति था और ये बेगम भी बहुत प्रिय थी। अब ठंड है प्रिय प्रिय ज्यादा करता करता प्यार तो वही, मतलब जिकन आप ज्यादा लाड लड़ा लिया वो बिंगो प्यार तो हकमन है, ठीक है। कई बार प्यार ऐसे हो जाता है कि किसको प्यार न दें, प्रेम न दें, वो प्यार के चक्कर में कहीं दूसरी जगह चला जाता है, या किसी को इतना ज्यादा प्यार देते हैं कि वो प्यार में ही रम जाता है, फिर वो प्यार कर बैठे थे, कोई भी हो सकता है। यहाँ देखो प्रिय बेगम थी चिमना बेगम, और इसका पति था दिल्ली सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी, और इसका सेनापति था प्रिय मोहम्मद शाह। दोनों ही प्रिय थे, आना जाना था अच्छे तरीके से। अब हुआ क्या, इन दोनों में प्रेम हो गया भाई। जहाँ संधि पढ़ो नहीं थे, क्या दो मिला गए एर ए मिल गए आ बन गया, तो प्रिय प्रिय मिल गए प्रेम बन गया, दोनों में प्रेम हो गया। इन इस मोहम्मद शाह का एक दोस्त था केहबरू। देखो पहले मोबाइल तो था नहीं, केबरू खान था। पहले क्या होता था, प्रेम करने के लिए एक दूसरे के पत्र व्यवहार के लिए एक बंदा होता ही होता था, होता था। अब मोहम्मद शाह कोई बात करता तो केबरू को बताता, यहाँ करके ऐसे होता। वो चिमना बेगम कोई बात करती या चिमना बेगम का कोई संदेश होता था तो वो मोहम्मद शाह के पास पहुंचता था। हालांकि मोहम्मद शाह अलाउद्दीन खिलजी के बहुत क्लोज था। अब इन दोनों में प्रेम हो गया। प्रेम इतना परवान चढ़ा क्योंकि प्रेम अंधा होता है। अब देखो सुल्तान किसकी बीवी थी, ये बेगम थी अलाउद्दीन खिलजी की, उसको छोड़कर इसके सेनापति के साथ प्रेम हो गया। तो प्रेम रंग रूप कुछ नहीं देखता, प्रेम जिसके साथ दिल लग गया, दिल लगा के रखना होता है ना, तो हो गया। अब दोनों का प्रेम इतना परवान चढ़ा, इतना प्रेम दोनों का परवान चढ़ा, इन्होंने एक, एक दिन ये स्कीम बना ली कि हम अलाउद्दीन खिलजी को मार देते हैं, एक के को मार देते हैं।
मारने की स्कीम बना ली इन दोनों ने, क्योंकि इनको पता था भाग तो सकते नहीं, ये भाग तो सकते नहीं, भागेंगे तो कितनी की देर, क्योंकि आपने इंडियन हिस्ट्री में पढ़ोगे ना अलाउद्दीन खिलजी की जो गुप्तचर है वो बहुत खतरनाक थे। गुप्तचर पल पल की खबर रखते थे। जी आजकल व्हाट्सअप टेलीग्राम है, यहाँ पूछ लेनी का व्हाट्सअप तू कटा ऑनलाइन ही आज, टेलीग्राम पर देखते तेरो लास्ट सीन इतना बजे हो, क्या मैं तो दस बजे सो गयो, तेरो लास्ट सीन एक बज के पच्चीस मिनट पर हो। ऐसे गुप्तचर, आजकल गुप्तचर ये बन गया टेलीग्राम व्हाट्सअप इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम में जो रील देखांगा नहीं तो ये कहेगी कि तो आज तू किंग सागा ऑनलाइन है। अब ये था, इन्होंने सोचा क्यों अब भाग तो सकते नहीं थे क्योंकि गुप्तचर इतना गजब था। अब ऐसे तो है नहीं ला उस बस में, रोडवेज बस में चढ़ के या कोई ट्रेन पे चढ़ के पहुंच जाएंगे, पीछा पकड़ लेते हैं, आजकल पुलिस पकड़ ले पकड़ लेते। इन्होंने सोचा अलाउद्दीन खिलजी को मार देते, और ये इतना खतरनाक था कि इसको पहले पता लग गया कि इन दोनों की प्रेम कहानी चल रही है और ये मेरे को मारने वाले हैं। ठीक है, ये भी कुछ अच्छा था। उसने सोचा यार मेरी प्रिय बेगम है, गलती हो जाती है, और सेनापति मोहम्मद शाह खतरनाक था, ठीक है, हो सकता है कोई गलती हो जाती है, गलतफहमी हो सकती है। इसने मोहम्मद शाह को बुलाया, मोहम्मद शाह को बुलाया, बोले मोहम्मद शाह मैंने एक उड़ती उड़ती बात सुनी है एक तेरी, मैंने सुना है कि तू आजकल मेरी बेगम के पास पास लग रहा है। बोले नहीं नहीं महाराज आपके पास आता हूँ, सुल्तान साहब बादशाह, हम ऐसे कैसे कर सकते हैं ऐसे करके। इसने कहा भाई चलो नहीं करता अच्छी बात, अगर करता है ना तो, तो दूर हो जाना, तेरे ही फायदे की बात है, ठीक है। अब चिमना बेगम जी क्या करती है, चिमना बेगम प्रेम किससे करती है, मोहम्मद शाह तो इसके पास दूर दूर रहती है इससे। एक दिन अलाउद्दीन खिलजी ने चिमना बेगम से पूछ लिया, अरे बेगम साहब आजकल क्या दूर दूर कैसे रहने लगी, क्या हो गया, कोई प्यार का चक्कर हो गया या? इसने कहा नहीं नहीं जी, आपके अलावा मेरे संसार में इस दुनिया में कौन है। अलाउद्दीन खिलजी ने कहा देखो दुनिया भरी पड़ी है रंगीलों से, बादशाहों से, प्रेम की दीवानी है, आप बताओ क्या कर रहे हो आजकल। बोले नहीं जी आपका ही ख्याल है। इसने कमेंट मार दिया नहीं जी हमारा तो ख्याल क्या है, किसी और का ख्याल होने लग गया, पर देख लेना छोड़ूंगा नहीं मैं अगर किसी दूसरे का ख्याल आ गया तो, खतरनाक बहुत हूँ मैं। करते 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 इन दोनों का तो प्यार फिर बढ़ गया और बढ़ गया और बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि बोले इसको खत्म कर दो। अब अलाउद्दीन खिलजी ने अलाउद्दीन खिलजी को एकदम दोनों का पता लग गया, पर्दाफाश हो गया। अलाउद्दीन खिलजी ने इसके पीछे सेना लगा दी। किसके पीछे? मोहम्मद शाह। बोले पकड़ो इसको, खत्म कर दो। मोहम्मद शाह को पता था अब नहीं छोड़ेगा अलाउद्दीन खिलजी। मोहम्मद शाह इस रोड से गया, मोहम्मद शाह भागा भागा भागा, और उसको पता था एक ही जगह शरण मिलेगी, हम्मीर देव चौहान के पास। ये हम्मीर देव चौहान के पास गया, बोले साहब बात ये हो गई कि मैं मैंने उल्टा काम कर दिया तो कर दिया, मैंने उल्टा काम कर दिया, मैंने अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी चिमना बेगम से प्यार कर लिया और प्यार मेरा बड़ा गजब का था, पर बीच में अलाउद्दीन खिलजी उसने कहा मुझे शरण दीजिए, मैं अपराध तो करके आ गया लेकिन मुझे बचा लीजिए, आपके अलावा मुझे कोई नहीं बचा सकता। हमीर देव ने कहा काम तो तू गलत करके आया है, अपने स्वामी को तू धोखा दे के आया, काम तो गलत है लेकिन तू मेरे शत्रु का अपराधी है, मैं निश्चित तेरे को सहायता दूंगा। उसने कहा तू अब मेरी शरण में आ गया है, अब तुझे मैं शरण वचन देता हूं कि मेरा वंश खत्म हो जाए, मैं तुझे बचाऊंगा। इसलिए तो इसे शरणागतों का रक्षक कहते हैं और हमीर हट कहते हैं। हट पकड़ लिया, बोले मेरे शत्रु का शत्रु आया है, अपराधी आया है, मैं उसे बचाऊंगा। तो मोहम्मद शाह ने शरण ले ली किसकी? हमीर देव चौहान। इसलिए तो हमीर देव चौहान के बारे में कहा जाता है, क्योंकि हमीर देव इतना हटी था, हमीर देव इतना हटी था कि उसके बारे में कहा जाता है कि सिंह सुहन सतपुरुष वचन कदली फलत एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। हमीर ऐसा शासक था कि सिंह सुहन सतपुरुष वचन, सिंह एक ही सिंहन को जन्म देती है हमेशा, सिंह सुहन सतपुरुष वचन कदली फलत एक बार, केले के वृक्ष के एक बार फल लगते हैं। सिंह सुवन सतपुरुष वचन, सतपुरुष का वचन होता है वो कभी अड़ नहीं जाता है। सतपुरुष वचन कदली फलत एक बार, तिरिया तेल हमीर हट, तिरिया तेल एक बार स्त्री के जब विवाह होता है तेल एक बार ही लगाया जाता है। एक बार पहले यही होता था कि एक बार किसी की शादी होगी तो शादी होगी, फिर उस पति के साथ सती होते थे। तिरिया तेल अब तो चेंज हो गया सारा, तिरिया तेल हमीर हट और हमीर का हट, हमीर हट, ठीक है क्या, सिंह सुहन सतपुरुष वचन कदली फलत एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। यानी जैसे एक स्त्री होती है उसकी बार एक ही बार तेल चढ़ाया जाता है, उसी प्रकार हमीर का दिया हुआ वचन कभी खाली नहीं जाता। ये अपने हट और शरणागतों की रक्षा के लिए प्रसिद्ध था। इस प्रकार अब अलाउद्दीन खिलजी ने इसको पत्थर भेजा, बोले मेरा अपराधी आ गया तेरे पास छोड़ दे। इसने कहा मैंने वचन दे दिया, अब तू चाहे आक्रमण कर कुछ ही कर, मैं नहीं छोड़ूंगा। इस प्रकार मोहम्मद शाह को शरण दी थी। ये कहानी है, ये याद रखना। अब सीधी सी बात है, हमीर ने शरण दे दी, छोड़ा नहीं, अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करेगा। अब आक्रमण स्टार्ट हो गए। सबसे पहले आक्रमण हुआ हिंदू घाट वाटी का युद्ध, घाट वाटी का युद्ध बारह सौ निन्यानवे। तो पूरे गजब तरीके से समझना क्योंकि प्रश्न सौ परसेंट एग्जाम में आएगा। बारह सौ निन्यानवे में ये युद्ध हुआ किस किस के बीच? देखो ये युद्ध हुआ हमीर देव चौहान और इधर अलाउद्दीन खिलजी। हालांकि अलाउद्दीन खिलजी खुद नहीं आता, उसके सेनापति आते हैं। यहां हम सेनापति की बात करें तो नुसरत खां और उलुग खां। और ये प्रश्न बार बार पेपर में आता ही आता है। हमीर देव के सेनापति, हमीर देव के सेनापति भीम सिंह और धर्म सिंह, भीम सिंह और धर्म सिंह। अब युद्ध तो होना ही था, बार बार अलाउद्दीन खिलजी की सेना आक्रमण कर रही थी और युद्ध का डंका बज चुका था। डंका क्या बजा? इस युद्ध में हिंदू घाट वाटी का युद्ध बारह सौ निन्यानवे में हुआ। इस युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति नुसरत खां मारा गया और इधर से भीम सिंह मारा गया। ये प्रश्न आता है, अलाउद्दीन खिलजी का कौन सा सेनापति मारा गया? नुसरत खां। इतना याद रखना, उल्लू उड़ गया, बच गया, उल्लू उड़ जाता है, उल्लू बच गया। भीम सिंह मारा गया, धर्म की जय हो गई। भीम सिंह मारा गया, धर्म की जय हो गई। याद रख लोगे, भीम सिंह मारा गया, धर्म की जय हो गई, धर्म सिंह बच गया, उलूग खां बच गया, नुसरत खां इधर से मारा गया, इधर से भीम सिंह। बार बार आक्रमण, बार बार आक्रमण, लगातार आक्रमण हो रहा था। अलाउद्दीन खिलजी ने एक के ने जाहिन दुर्ग पर आक्रमण कर लिया, जाहिन दुर्ग पर अधिकार कर लिया, कर लिया। देखो जाहिन दुर्ग को कहते हैं रणथंभौर दुर्ग की कुंजी। अब कुंजी हाथ में आ गई तो ताला खोल सकते हैं ना। अलाउद्दीन खिलजी ने कहा पहले काम करो, इतना बड़ा शासक है और वो हमारे अपराधी को नहीं छोड़ रहा, इसका मतलब ताकतवर है, पहले छोटी चीज पर आक्रमण करो, अगर वो प्राप्त हो गई, यानी हम अपने घर पे जाते हैं, ये ताला है, ताला लगा हुआ है, जब तक हमें चाबी नहीं मिलती हम ढूंढते हैं ना। थोड़े आज से दस साल पहले की चर्चा को याद रखो, या आपको तो बहुत कम महसूस होगा। घर में जाते थे, स्कूल जाते थे, घर में जाने के बाद ये कंडीशन होती थी कि अपने माता पिता या तो खेती करते हैं तो खेत गए थे कहीं, अपने को कहना वहाँ चाबी पड़ी है ले लेना, या तो आपको चाबी मिलेगी किसी मटके के नीचे, ईंट के नीचे या कुंडी के नीचे या कहीं, उस चाबी को हम ढूंढ के फिर ही ताला तोड़ते। तो अलाउद्दीन खिलजी ने कहा पहले इस पर आक्रमण करो, कुंजी चाबी पकड़ो फिर हम ताला खोलेंगे। तो इस प्रकार अलाउद्दीन खिलजी जाहिन दुर्ग पर अधिकार कर ले। अब क्या हुआ, अब आक्रमण होता है जिसे कहते हैं रणथंभौर दुर्ग का साका। रणथंभौर दुर्ग का साका ये राजस्थान का पहला साका होता है, इसलिए एग्जामिनर इसको बार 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 पेपर में पूछता है। ठीक है, रणथंभौर दुर्ग का साका मैं पूरी डिटेल यहाँ पे बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ लिखना है हमीर देव और यहाँ क्या लिखना है अलाउद्दीन खिलजी। एक के लिख देता हूँ सीधा, समझ गए आप, बार बार बताने की जरूरत नहीं है। ए के फोर्टी सिक्स। अब देखो यहाँ सेनापति कौन होंगे, यहां सेनापति कौन होंगे? एक तो होगा उलुग खां, कौन होगा? उलुग खां, और एक होगा कमालुद्दीन गरक। कमाल का सेनापति था। देखो नुसरत खां मारा गया, युद्ध है तो टपकेगा, टपका दिया। इधर से हमीर देव चौहान के सेनापति कौन थे? हमीर देव चौहान की पत्नी कौन थी? रंग देवी। पत्नी रंग देवी ने क्या किया? जल जोहर किया। जल जोहर यानी पहला ऐसा हुआ था जहां जल जोहर हुआ था। पुत्री किसके? पद्मला। ध्यान रखना, पद्मन, पद्मला और रंग देवी के नेतृत्व में क्या हुआ? जल जोहर हुआ। और यहां देखो सेनापति विश्वासघाती सेनापति, विश्वासघाती सेनापति यानी विश्वासघात किया किसने? और ये प्रश्न अभी ताजा आया है, रणमल, रतिपाल और तीसरा इनके साथ था सुरजन शाह। कौन था? सुरजन शाह। इन्होंने किया विश्वासघात। इन्होंने क्या किया? विश्वासघात। अब देखो ये है रणथंभौर दुर्ग। वैसे अबुल फजल ने इस दुर्ग के बारे में कहा था कि बाकी सब दुर्ग नंगे हैं जबकि ये बख्तरबंद है। तो ये युद्ध था, इसको घेर लिया किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने इसको घेर लिया, बोले आने जाने का सब रास्ता बंद कर दो, सब सिस्टम कर दो। एक साल तक घेरे रखा इसको, एक वर्ष तक घेरा रखा इसका। कितना? एक वर्ष तक घेरा रखा इसका। अब देख लो, अंदाजा लगा लो आप, एक साल तक इसको घेरे रखा। अब अंदर ही सेनापति सारा कुछ थे, जितनी रसद सामग्री थी वो अंदर खाली, जितने दिन खाली, जल वगैरह सब है। अब एक साल तक जब घेरा पड़ रहा तो भी अलाउद्दीन खिलजी नहीं जीता। अलाउद्दीन खिलजी को यह लगा अब इस प्रकार तो सेना नष्ट हो रही है, टाइम बर्बाद हो रहा है, और उधर से दक्षिण भारत से पूर्व से भी उसको समस्या बहुत थी। इसने सोचा कोई ऐसा तरीका अपनाते हैं जिससे राजपूत विश्वासघात कर दे। तब इन्होंने पता किया कि रणमल और रतिपाल है और हमीर देव से समझौता करने की बात कही। अलाउद्दीन खिलजी ने कहा कि समझौते के लिए सेनापति बुला लो और उनको लालच दे देना। तो हमीर की तरफ से समझौते के लिए रणमल, रतिपाल, सुरजन शाह गए और इनको लालच दे दिया दुर्ग का। बोले आप क्यों चौकीदारी कर रहे हो, क्या सेनापति का काम कर रहे हो, आप हमें ये दुर्ग जितवा दो, हम आपको राजा बना देंगे रणथंभौर का। इन्होंने विश्वासघात किया, इसीलिए इन्होंने विश्वासघात किया। इन्होंने दुर्ग के अंदर जितना भी जल था उसके अंदर वो रक्त मिला दिया और जितनी भी खाद्य सामग्री थी, खाद्य सामग्री उसमें जानवरों के हड्डियों का चूरा मिला दिया, जानवरों की हड्डियों का चूरा मिला दिया। अब जितना पड़ा था वो तो हो गया संतुष्ट। इस दुर्ग में ये कंडीशन आ गई, इस दुर्ग के अंदर ये कंडीशन आ गई कि अमी, अमीर खुसरो क्या कहता है? अमीर खुसरो ये कहता है कि इसमें न तो जल बचा स्वच्छ और न ही खाद्य सामग्री बची। इसमें ये कंडीशन आ गई कि दो सोने के दानों के बदले, दो सोने के दानों के बदले।
के बदले एक अनाज, एक अनाज का दाना नसीब नहीं हो रहा था, नहीं हो रहा था। ये बात किसने कही थी? अमीर खुसरो ने, क्योंकि अमीर खुसरो तो साथ ही रहता था। अमीर खुसरो ने कहा कि जब हमने एक साल तक घेरा डाले रखा, रसद सामग्री मुक गई, तो ऐसी कंडीशन थी उन सेनापतियों की, लोगों की, कि अगर कोई दो सोने के दाने बदल, यानी कोई कह दे हम एक अनाज का दाना दे देंगे तो भी नहीं मिल रहा था। इस प्रकार हमीर देव ने सोचा कि इससे तो हम क्या करेंगे, दुर्ग में भूखे मर जाएंगे, भूखे मर जाएंगे, इसलिए इससे तो अच्छा है कि हम बाहर निकलें, इनके साथ युद्ध करें और लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए। इस प्रकार हमीर देव चौहान इस युद्ध को हार जाता है इन विश्वासघात के कारण, और जीत जाते हैं ये, ये जीत जाते हैं, क्योंकि एक साल तक लंबे घेरे के बाद अब रसद सामग्री मिली तो सारे भूखे मरने लगे। तब सेनापति केसरिया बाना धारण करके युद्ध करने आते हैं, वीरगति को प्राप्त होते हैं, और रंग देवी और पद्मला के नेतृत्व में क्या होता है, जल जोहर होता है। ये राजस्थान का प्रथम साका, ये राजस्थान का प्रथम साका कहलाता है, प्रथम साका, प्रथम साका। इस युद्ध को अलाउद्दीन खिलजी जीत गया। अलाउद्दीन खिलजी जीत गया, तब अमीर खुसरो क्या कहता है? अमीर खुसरो कहता है कि, कहता है कि आज, आज कुफर का गढ़, कुफर का गढ़ इस्लाम का घर हो गया, इस्लाम का घर हो गया। यानी मुसलमान विरोधी थे हिंदू, तो हिंदुओं का जो गढ़ है वो इस्लाम का घर हो गया। ये अमीर खुसरो ने कहा। ये राजस्थान और रणथंभौर का प्रथम शाखा कहलाता है। तो इस प्रकार क्या हुआ कि जीत गए और रणथंभौर में चौहान वंश स्थापित हो गया और जीत कौन गया? अलाउद्दीन खिलजी जीत गया। अब वो बात लिख लेना, हमीर की पंक्ति, हमीर के बारे में पंक्ति, हमीर के बारे में पंक्ति क्या लिखी गई है? देखो क्या लिखी गई है। सिंह सुवन सतपुरुष वचन, वचन कदली फलत एक बार, कदली फलत एक बार, तिरिया तेर हमीर हट, तिरिया तेल हमीर हट, चढ़े न दूजी बार, चढ़े न दूजी बार। इसको याद रखना बड़ी गजब। किसके बारे में कहा गया है? रणथंभौर के हमीर देव चौहान के बीच। ये सारी कहानी हो जाती है खत्म। अब हम कुछ जानकारी के स्रोत, ये सारी जानकारी हमें कहाँ मिलती है, जानकारी का भी पता लग जाएगा साथ में, और साथ में कुछ ग्रंथ की चर्चा कर लेंगे। जानकारी के स्रोत देखो, बहुत सारे ग्रंथ है। हमीर बड़ा गजब का शासक था। हमीर के दरबार में एक था नयन, एक ग्रंथ मैं नाम लिख देता हूँ साथ साथ में, और साथ साथ में ग्रंथ लिखता हूँ। एक ग्रंथ का नाम है हमीर महाकाव्य। हमीर महाकाव्य ये किसने लिखा था? नयन चंद्र सूरी ने। नयन चंद्र सूरी ने लिखा था। ये प्रश्न पेपर में आते हैं। एक है हमीर हट, हमीर हट ये लिखा था चंद्रशेखर ने। चंद्रशेखर ने हमीर हट चंद्रशेखर ने, हमीर महाकाव्य नयन चंद्र ने, हमीर रासो, हमीर रासो लिखा था जोधराज ने। हमीर रासो दो है, एक जोधराज, जोधराज ने लिखा था, ठीक है, और एक लिखा था सारंगधर ने। एक जोधराज ने और एक सारंगधर ने, अलग अलग शताब्दी में लिखा गया है। एक अठारहवीं शताब्दी का था, एक चौदहवीं शताब्दी का, जोधराज सारंगधर, ठीक है। कोई भी दोनों में ऑप्शन आए आपको कर देना है। इसके अलावा एक ग्रंथ हो रहा है जिसका नाम है व्यास भांड। हाँ, एक ग्रंथ का नाम है हमीर रायण। हमीर रायण ग्रंथ है, रचयिता व्यास भांड है। हमीर रायण व्यास भांड, व्यास भांड, हमीर रायण ग्रंथ लिखा था व्यास भांड, ठीक है। एक हमीर बंधन भी है, हमीर बंधन लिखा था कैलाश अमृत ने, ठीक है। हमीर हमीर बंधन ये लिखा था अमृत कैलाश ने, अमृत कैलाश। ये आपको कुछ ग्रंथ याद रखने हैं जहां से जानकारी भी मिलती है और इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है। हमीर महाकाव्य, हमीर हट, हमीर रासो, हमीर रायण, हमीर बंधन, इस प्रकार ये सारी कहानी खत्म हो जाती है। राजस्थान का प्रथम शाखा तेरह सौ एक में।